अभिवादन स्वीकार कीजिए Brajesh Misra का, और आप देखना शुरू कर चुके हैं द DEBATE. बहनों भाइयों, UTTAR PRADESH में मुख्यमंत्री के पद पर योगी आदित्यनाथ ने लगातार दूसरी बार शपथ ली है और योगी आदित्यनाथ की सरकार की UTTAR PRADESH में धमाकेदार वापसी हुई है। आज मंत्रिपरिषद का गठन हुआ, शपथ समारोह था। कई जगह बहुत चौंकाने वाली ये लिस्ट लेकर भारतीय जनता पार्टी सामने आई। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के अलावा दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाए गए। पिछली बार भी दो थे, लेकिन रिपीट केशव मौर्य को किया गया और ब्राह्मण चेहरे के तौर पर दिनेश शर्मा को रिप्लेस करके ब्रजेश पाठक की धमाकेदार एंट्री एलीट क्लब में हुई है, जिसका नाम डीसीएम क्लब है। इसके अलावा 16 कैबिनेट मिनिस्टर और 34 राज्य मंत्री और स्वतंत्र प्रभार सम्मिलित हैं, उन्हें बनाया गया है और दिग्गजों के नाम काट दिए गए हैं। यह सूची बीजेपी की बहुत रिवोल्यूशनरी है और बहुत हद तक चौंकाने वाली है, जहां काफ़ी बड़े-बड़े दिग्गज नाम ड्रॉप कर दिए गए। तो बीजेपी की ये लिस्ट, बीजेपी की ये सूची 2024 में पार्टी के कामकाज और उनकी राजनीति के तौर तरीकों को बताने वाली है। आज हम इस विषय पर चर्चा करेंगे कि क्राइटेरिया, आधार, परफॉर्मेंस, भविष्य की राजनीति और मंत्रिपरिषद में pick and choose and rejection, इस मसले पर बात करेंगे। बहनों भाइयों, आज जब लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना स्पोर्ट्स स्टेडियम में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लगातार दूसरी बार शपथ ली, तो UTTAR PRADESH की राजनीति में एक नया इतिहास का सृजन हुआ। ये इतिहास लगातार दूसरी बार किसी पार्टी की सत्ता में वापसी और लगातार दूसरी बार किसी का मुख्यमंत्री पद पर शपथ लेना, ये अपने आप में UTTAR PRADESH के 37 सालों के इतिहास में पहली मर्तबा हुआ है। लेकिन इससे भी ज़्यादा चौंकाने वाली बात ये रही है जो मंत्रिपरिषद का गठन हुआ। इस मंत्रिपरिषद में हालांकि कल तक ये अपेक्षा थी कि अधिकांश पुराने नाम रिपीट किए जाएंगे, डिप्टी सीएम भी दोनों रिपीट किए जाएंगे, केशव मौर्य तो रिपीट हुए, लेकिन दिनेश शर्मा ड्रॉप कर दिए गए और उन्हें रिप्लेस किया गया ब्रजेश पाठक से। ब्रजेश पाठक पिछली सरकार में कानून मंत्री रहे हैं, लखनऊ से दूसरी बार विधायक चुने गए हैं, इसके पहले भी उनका बड़ा राजनीतिक कैरियर रहा है और ब्रजेश पाठक ब्राह्मणों की राजनीति का आक्रामक चेहरा माने जाते हैं। तो ऐसा प्रतीत होता है कि ब्राह्मणों को मनाने के लिए बीजेपी ने दिनेश शर्मा के मुकाबले ब्रजेश पाठक पर दांव लगाना ज़्यादा बेहतर समझा और पार्टी के लॉयलिस्ट भी बताते हैं कि ब्रजेश पाठक का कद बढ़ना बहुत स्वाभाविक है, क्योंकि पिछले 5 साल उन्होंने ब्राह्मणों की राजनीति के साथ-साथ जन सेवा के तमाम कार्य करके एक अप्रतिम उदाहरण UTTAR PRADESH में प्रस्तुत किया था। शायद उसका इनाम ब्रजेश पाठक को मिला और वफादारी के साथ वो जब पूरी बीजेपी में भगदड़ मची हुई थी उस वक्त वो जनवरी के महीने में बीजेपी के ही साथ मजबूती से खड़े रहे। शायद ब्रजेश पाठक को इसका इनाम उप मुख्यमंत्री के पद पर भेजकर हासिल किया है। हालांकि तमाम और सीनियर मिनिस्टर्स थे, लेकिन उसके बावजूद ब्रजेश पाठक का प्रमोशन कई मामलों में बीजेपी की ब्राह्मण पॉलिटिक्स का एक बड़ा हिस्सा माना जा रहा है।
इस बार की जो कैबिनेट है उसमें महत्वपूर्ण अंश ये है कि ओबीसी समाज और शेड्यूल्ड कास्ट समाज और युवा वर्ग को अधिक प्राथमिकता दी गई है राज्य मंत्री और स्वतंत्र प्रभार के मामले में। इस कैबिनेट के जरिए ही 2024 साधने की कोशिश बीजेपी करेगी। हालांकि जो बहुत अपेक्षित बात थी कि पुरानी कैबिनेट में तमाम परफॉर्मर मिनिस्टर्स थे, आ, उनको हटाए जाने को लेकर भी तमाम प्रश्न चिन्ह खड़े हो रहे हैं। उदाहरण के तौर पर महेंद्र सिंह, जिन्होंने जल शक्ति विभाग में बहुत अच्छा काम किया था, उनको हटाए जाने पर काफ़ी आश्चर्य व्यक्त किया जा रहा है कि महेंद्र सिंह जैसे परिश्रमी और मेहनती जल शक्ति मिनिस्टर को हटाए जाना, ये अपने आप में बेहद चौंकाने वाली बात है। दूसरा नाम है श्रीकांत शर्मा का। UTTAR PRADESH में बीजेपी ने चुनाव लड़ा कि 24 घंटे बिजली हमने उपलब्ध कराई है, बिजली का इंफ्रास्ट्रक्चर ठीक किया है, लेकिन कैबिनेट में श्रीकांत शर्मा को नहीं लिया गया, उन्हें ड्रॉप कर दिया गया। ये भी फैसला चौंकाने वाला था। कारणों पे का पता नहीं, लेकिन कई दिग्गज नाम सम्मिलित नहीं किए गए, जिसमें मिसाल के तौर पर मैं आपको बताना चाहूँगा सतीश महाना, दिनेश शर्मा, सिद्धार्थनाथ सिंह, श्रीकांत शर्मा, महेंद्र सिंह, मोती सिंह, नीलकंठ तिवारी, जय प्रताप सिंह, ये हेल्थ मिनिस्टर हुआ करते थे, इन सबको ड्रॉप कर दिया गया है। राम नरेश अग्निहोत्री, मोहसिन रजा, रमापति शास्त्री, अतुल गर्ग, आशुतोष टंडन, लखनऊ पूर्वी वाले नगर विकास मंत्री, अशोक कटारिया, श्रीराम चौहान, जय कुमार जैकी, अनिल शर्मा, सुरेश पासी जैसे तमाम बड़े दिग्गज नेताओं को इस बार कैबिनेट में स्थान नहीं मिला है, मंत्रिपरिषद में कोई जगह नहीं मिली है। सवाल इस बात का है कि इन सब के पीछे बीजेपी की क्या राजनीतिक सोच है। ये जो मैं लिस्ट पढ़ रहा हूं जिनको मिनिस्टर्स बनाया गया है, इस बार की आपने लिस्ट देखी होगी। जनादेश आया 10 मार्च को और कैबिनेट गठित हुई, मंत्रिपरिषद ने शपथ ली 25 तारीख को। यानी कि इस सूची पर एक दो दिन नहीं, सात दिन नहीं, दस दिन नहीं, पूरे के पूरे पंद्रह दिन के मंथन के बाद ये मंत्रिपरिषद का रूपी अमृत सामने आया है। तो क्या ये जो पंद्रह दिन का लंबा डिस्कशन चल रहा था उसके पीछे कारण ये है, या फिर कोई खींचतान, और या फिर महत्वपूर्ण नामों को ड्रॉप किया जा रहा था तो इसको बैलेंस कैसे किया जाए, ये मसला था। हम आज इन सब विषयों पर बहुत खुलकर और विस्तार से चर्चा करेंगे। ये जो नई मंत्रिपरिषद बनी है इसका प्रारूप क्या है, इसका क्राइटेरिया क्या है, और क्या यही कैबिनेट 2024 में भारतीय जनता पार्टी को UTTAR PRADESH में चुनाव लड़ाएगी या फिर इसमें भी कोई फेरबदल होगा। आ, मेरे साथ आलोक अवस्थी हैं, भारतीय जनता पार्टी के सीनियर स्पोक्स पर्सन हैं। विजय उपाध्याय जी बहुत।